हेलो दोस्तों, welcome back Pink's innovation. तो फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल kitchen tips शेयर करूंगी जो आपके रोज़ के काम को आसान बनाएंगे। टिप्स फ्रेंड्स छोटे-छोटे हैं बट बहुत ज़्यादा काम के हैं, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स मेरी पहली टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड्स पहली टिप्स है मेरी मिठाई डब्बे को लेके। फ्रेंड्स खाली मिठाई के डब्बे हम सबके घरों में होते हैं और हम उन्हें फेंक देते हैं, तो आज हम इनका यूज़ करेंगे अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। फ्रेंड्स हम सभी के घरों में बहुत सारे इस तरीके के मैगी मसाले के पाउच या गरम मसाले के पाउच या फिर ऑरिगेनो वगैरह बहुत सारी चीज़ों के पाउचेस होते हैं और हम फ्रिज में उसको इधर उधर रख देते हैं, फिर हमें नहीं मिलता है। तो इससे अच्छा आप क्या करें, जो मिठाई के आपके पास खाली डब्बे होते हैं ना, उन सब में इस पाउचेस को ऑर्गेनाइज़ कर लें और फ्रिज में रख दें। और सबसे बड़ी बात, ये डब्बे जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। जब भी आपको ज़रूरत हो आप इस डब्बे को निकालिए और जो भी पैकेट आपको ज़रूरत हो आप इसे ले सकते हो। ख़रीदने को तो हम बाज़ार से डब्बे भी ख़रीद सकते हैं फ्रेंड्स, बट हम क्यों पैसे खर्च करें जब हमारा काम इतने अच्छे से हो जाता है। तो टिप्स कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगली टिप्स फ्रेंड्स पापड़ को लेके है। फ्रेंड्स हम पापड़ जब भी लेके आते हैं, इस्तेमाल करते हैं, फिर हमारे जो कुछ पापड़ हैं वो बच ही जाते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है ना, आपको जब भी पापड़ आपके बच जाए ना, आपको उसमें सूखी हुई लाल मिर्ची डालनी है। सूखी लाल मिर्च डालने से ये होता है फ्रेंड्स कि जो आ, आपके पापड़ हैं वो सील नहीं होते हैं, ख़राब नहीं होते हैं, जाले नहीं लगते हैं और उनका जो टेस्ट है ना वो भी ख़राब नहीं होता, एकदम फ्रेश रहते हैं। तो आप कोशिश यही करिए जब भी आप इस तरह का पापड़ का पैकेट लाएँ, इस्तेमाल करें ना, तो पूरा तो यूज़ होता नहीं, तो आप उसमें तीन से चार सूखी मिर्चें डाल दें। सूखी मिर्च फ्रेंड्स आपको चीज़ों को कीड़े लगने से बचाती है, जाले लगने से बचाती है। अब आपके पास अगर डब्बा है तो इस तरीके से डब्बे में पैक करके रख दीजिए, नहीं तो किसी पॉलीथीन में आप पैक करके पापड़ों को रख दीजिए। चलिए देखते हैं हमारी तीसरी टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड्स तीसरी टिप्स के लिए मैंने यहाँ ग्लास में चाय पत्ती ली है और दो कैंचियाँ ली हैं। फ्रेंड्स कैंची का इस्तेमाल करते करते हमारे जो सीज़र है ना, इसकी धार भी बहुत कम हो जाती है। तो इसकी धार को तेज करने के लिए तो मैंने बहुत सारे टिप्स अपने चैनल पे शेयर किए हुए हैं। आज मैं आपके साथ एक और न्यू टिप शेयर कर रही हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम का होगा। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमें ले लेनी है चाय पत्ती। आप चाय पत्ती की जगह नमक भी ले सकते हो, जो भी आपके पास है आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको सीज़र को इस तरीके से गर्म करना है और गर्म होने के बाद आपको इस तरीके से चाय पत्ती में इसको पुश करना, इस तरीके से कट करना। इससे क्या होता है फ्रेंड्स, आपके सीज़र की जो धार है ना वो शार्प हो जाती है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखना। सेम स्टेप आप नमक के साथ भी कर सकते हो, उससे भी आपकी जो शार्पनेस है ना सीज़र की वो अच्छी खासी तेज़ हो जाती है। तो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। I hope आपको मेरी ये टिप्स पसंद आ रही होगी। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स हमारी अगली tips कौन सी है। तो फ्रेंड्स क्या होता है, इस ठंड के मौसम में या बरसात के मौसम में जो लाइटर होता है ना, कभी-कभी वो ठीक से वर्क नहीं करता है, तो हम उसे फेंक देते हैं, डिस्कार्ड कर देते हैं, क्योंकि हमें लगता है अब ये ख़राब हो गया है। लेकिन फ्रेंड्स इसके अंदर ना जो कचरा है वो जम जाता है, कार्बन जम जाता है, जिसके कारण ये ठीक से वर्क नहीं करता है। अब इस कार्बन को हम निकालें कैसे, तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा गैस को ऑन करना है और इस तरीके से गर्म कर लेना है। और गर्म करने के बाद इस तरीके से आप डिप करोगे, जो भी अंदर कूड़ा या कार्बन जमा होगा वो सारा निकल जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स हमारे पास जो ईयरबड होता है जिससे हम कान साफ़ करते हैं ना, उस स्टिक को लेके आप अच्छी तरीके से इसे क्लीन कर सकते हो, जो मैं पहले भी ऑलरेडी वीडियो शेयर कर चुकी हूँ। उसके बाद आप ट्राई करके देखना कि आपका लाइटर ठीक से जल रहा है कि नहीं जल रहा है, क्योंकि मॉइस्चर की वजह से ना ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है। तो एक बार आप ना दूसरा चेंज करने से पहले ये वाली tips ज़रूर ट्राई करना, जिससे मे बी आपका जो लाइटर है वो अच्छे से वर्क करने लगे। तो tips कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। देखिए अंदर इसकी बहुत सारा कूड़ा जमा हुआ था जो जल रहा था, इसीलिए मैंने इसको दोबारा से किया और फिर मैंने इसको प्रॉपर बहुत अच्छे तरीके से क्लीन कर लिया, जिससे जो मेरा लाइटर है ना एकदम सही हो गया और बहुत अच्छे से ये काम करने लगा। तो ऐसा कभी-कभी हो जाता है फ्रेंड्स, इसके अंदर बहुत सारा कूड़ा होता है, हर कोई इसे साफ़ नहीं करता है। तो आज के बाद आप लाइटर को ना इस तरीके से ज़रूर क्लीन करें। अगले tips भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। फ्रेंड्स हमारे घरों में इस तरह का जो स्क्रॉच ब्राइट होता है हम ग्रीन वाला लेकर आते हैं, तो मोस्टली इसका इस्तेमाल हम बर्तनों को वॉश करने के लिए ही करते हैं, बट इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं अपने घर की जो हमारे पास नाइफ़ होती हैं, जिन्हें हम रेगुलर यूज़ करते हैं। और रेगुलर यूज़ करते करते क्या होता है ना, इन जो नाइफ़ है ना, चाकू है, इसकी जो शार्पनेस है वो कम हो जाती है। तो इस शार्पनेस को तेज़ करने के लिए आपको स्क्रॉच ब्राइट बहुत हेल्प करेगा। बस शर्त ये होनी चाहिए कि आपका जो स्क्रॉच ब्राइट है वो एकदम न्यू होना चाहिए। यूज़ किए हुए से फ्रेंड्स बिल्कुल भी ये वर्क नहीं करेगा। तो आप एक नया यूज़ करें और इससे अपने सीज़र की और चाकू की धार को तेज़ करें। मैंने ये बहुत बार बहुत सारे tips आपके साथ शेयर किए हुए हैं फ्रेंड्स, जिससे कि आप अपने सीज़र की, नाइफ़ की जो शार्पनेस है वो घर बैठे कर सके ज़ीरो कॉस्ट में। उसके बाद फ्रेंड्स चलिए देखते हैं हमारी अगली tips कौन सी है। तो फ्रेंड्स मेरी अगली tips बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। आपके में कोई भी ब्रेड हो, जो भी पुराना ब्रेड हो या जिसे आप नहीं खा रहे हैं, जिसकी एक्सपायरी डेट आ गई है, वैसा एक ब्रेड ले लेना है और इसके ऊपर थोड़ा सा हमें पानी डाल देना है, जिससे कि जो ब्रेड है ना वो मॉइस्ट हो जाए। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ दो तीन चम्मच पानी डाल के बस मॉइस्ट करना है, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपके पास सोडा है, बेकिंग सोडा, तो आप बेकिंग सोडा इसके ऊपर स्प्रेड कर दीजिए। और अगर बेकिंग सोडा आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप मेरी तरह इसके ऊपर थोड़ी सी चाय पत्ती डाल दीजिए।
आप सोच रहे होंगे चाय पत्ती डाल के मैं इसका क्या इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, चाय पत्ती आप इसमें डाल दीजिए और उसके बाद ना आप इसको उंगली की मदद से चाय पत्ती को पूरा अच्छी तरीके से स्प्रेड कर दीजिए। फ्रेंड्स, इसका हम बहुत इस्तेमाल अच्छा बहुत ही अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों में से जो भी आपको यूज़ करना है, सोडा या चाय पत्ती, कुछ भी आप कर सकते हो। अब इसको हमने फैला लिया, अब हम इसका क्या यूज़ करेंगे फ्रेंड्स? तो फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल हम करने वाले हैं फ्रिज में। तो आप फ्रिज में करेंगे फ्रेंड्स इसका, आप सोचोगे फ्रिज में इसका हम क्या इस्तेमाल करेंगे? तो फ्रेंड्स, फ्रिज में इसका इस्तेमाल हमें करना है बैड स्मेल को हटाने के लिए। क्या होता है फ्रेंड्स, हमारे फ्रिज में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि वेजिटेबल्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, पिकल्स भी होते हैं और सब्जी वगैरह भी होती हैं, तो दूध दही होता है, जिससे क्या होता है फ्रिज में बहुत सारा कभी-कभी स्मेल आने लगता है। तो आप उस स्मेल को, बैड ऑर्डर को हटाने के लिए क्या कर सकते हो, इस ब्रेड की स्लाइस को चाय पत्ती के साथ रख देना और तीन से चार घंटे बाद आप देखोगे जो ब्रेड है, चाय पत्ती है ना, वो सारी स्मेल को अब एब्जॉर्व कर लेगा और आपके फ्रिज में एक बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा काम की tips है फ्रेंड्स। I hope आपको पसंद आ रही होगी। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर करना ना भूलें। चलिए देखते हैं अब हमारी अगली tips कौन सी है। तो अगली tips ही फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है फ्रेंड्स। अक्सर क्या होता है, जब हम पूरी पराठा या बनाते हैं तो हमारे तवे में इस तरीके से ऑयलीनेस हो जाती है। अब इस ऑयलीनेस को हटाने के लिए हमें बहुत सारा ताम झाम करना पड़ता है, स्क्रबर रगड़ना, आ, मतलब बहुत सारे डिटर्जेंट यूज़ करना, बहुत सारी चीज़ें हम करते हैं। बट आज हम बेकार चीज़ों से ही अपने इस तवे को चमकाएंगे बिना किसी साबुन या डिटर्जेंट के। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको गैस ऑन करना है और गैस ऑन करने के बाद ना आपको तवे को चढ़ा देना है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, चाय तो हम डेली पीते हैं और चाय पीने के बाद हम इसे फेंक देते हैं। तो बस इसी चाय पत्ती के मिक्सचर को हमें इसमें रखना है और इसे थोड़ी देर गर्म करना है, ठीक है। और इसे गर्म करने करते समय हमें एक चीज़ और मिलानी है फ्रेंड्स, और वो है सॉल्ट। जो भी सॉल्ट आप यूज़ करते हैं, सेना वाला या नॉर्मल सॉल्ट, वो सॉल्ट आप इसमें यूज़ कर लीजिए। उसके बाद आपको इसे थोड़ा सा चलाना है, मिक्स करना है एक से दो एक मिनट तक। इससे पूरा मिक्सचर आप चारों तरफ फैला दीजिए, जिससे नमक और चाय पत्ती का जो मिक्सचर है वो चारों तरफ फैल जाए। उसके बाद आप देखोगे आपके तवे में ना बिल्कुल भी कोई ऑयलीनेस नहीं रहेगा और ये इतने अच्छे से क्लीन होगा ना, आपको विश्वास भी नहीं होगा, बिना किसी साबुन या डिटर्जेंट के। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से फैला लिया, मैं गैस बंद कर रही हूँ, इसे नीचे उतार लेती हूँ। और उतारने के बाद इसे कुछ देर के लिए आप छोड़ दीजिए, ठंडा नहीं करना है फ्रेंड्स, इसे थोड़ा सा गर्म ही हमें रखना है। आप देख सकते हो इसमें से धुआं निकल ही रहा है, ठीक है। तो बस इस तरीके से आप फैला दीजिए। जिस चाय पत्ती को फ्रेंड्स हम कूड़ा समझ के फेंक रहे थे, उसी का आज इतना अच्छा इस्तेमाल आप देखोगे ना तो हैरान हो जाओगे। तो उसके बाद देखिए मैंने इसे फैला दिया है। फैलाने के बाद आप क्या करिए, अब इस चाय पत्ती को किसी भी कटोरी में निकाल दीजिए और निकालने के बाद आप इसे किसी प्लांट्स वगैरह में भी डाल सकते हो, जिससे ग्रोथ भी अच्छी होगी, कीड़े भी नहीं लगेंगे, ठीक है।
तो चलिए मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो इस तरीके से निकालने के बाद ये गर्म ही है और बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है जिससे कि आपका हाथ जले, बट हाँ गर्म है। उसके बाद आप ना कोई भी स्टील का स्क्रबर ले लीजिए या फिर नॉर्मल ग्रीन वाला स्क्रबर ले लीजिए। आप देखोगे आपके तवा ना एकदम क्लीन हो जाएगा बिना किसी साबुन या डिटर्जेंट की। सारी जो इसकी ऑयलीनेस थी, जो भी चिकनाहट थी, वो एकदम क्लीन हो जाएगी कुछ ही सेकंड्स पे। ये देखिए, बस मैंने रगड़ा, आप रिज़ल्ट देख लो, तवा एकदम साफ़ आपको दिखाई दे रहा होगा। फिर मैं आपको इसको पानी से क्लीन करके दिखाती हूँ। पोंछ कर फ्रेंड्स, मैंने इसमें कोई भी साबुन वगैरह अभी यूज़ नहीं किया है। और ये देखिए मेरा तवा एकदम क्लीन हो गया है। और फ्रेंड्स, इस तरीके से आप लोहे की कढ़ाई को भी क्लीन कर सकते हो। फ्रेंड्स, जब भी आप लोहे की चीज़ों को क्लीन करो ना, इसको इस तरीके से ना रखें, आप थोड़ा सा ऑयल लेके इसे ग्रीस ज़रूर कर दें। इससे क्या होता है, ऑयल से ग्रीस करने से क्या होता है ना, आपकी चीज़ों में जंग नहीं लगती है और वो एकदम जब आपको यूज़ करना वो ऐसे ही सुरक्षित होता है। और अगर आप ऑयल नहीं लगाना चाहते हो तो आप इसे अच्छे से गर्म करके पोंछ के रख दीजिए, इससे भी इसमें सीलन नहीं लगती है। I hope आज की tips आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो like, share, comments and subscribe my channel. Thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.